सलाम अलेकुम तो आज जो है हमने एक बड़ा ही इंटरस्टिंग चेप्टर करना है चेप्टर नंबर 25 और एक्सोसाइस 25.1 के तमाम कोशन्स कराऊगा चेप्टर का नाम है कौर्ट सॉफा सर्कल तो दिखें याद रखें अगर मैं आपको डारेक्ट एक्सोसाइस 25.1 के कोशन्स डारेक्ट करा दू बगार सर्कल की टर्मिलोजी समझाए बगार थियोरम समझाए तो मेरे लिए तो बहुत असान हो जाएगा आदे घंटे में ये एक्सोसाइस कवर कर दूँगा मैं लेकिन आप लोगों के साथ बहुत अनफेर हो जाएगा आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा तो सबसे पहले मैं आपको सर्कल में जो टर्मिलोलोजी सिस्तेमाल होती है ये जो इतने सारे सर्कल बनाए है न ये कोई पूरिया नहीं है ये सर्कल से है तो ये आपको सबसे पहले टर्मिलोलोजी सिखानी है सर्कल में उसके बाद थियूरम और फिर एक्सरसाइस इंशालला फिर ये चैप्टर आपके लिए बहुत असान हो जाएगा अक्सर बच्चे कहते हैं ना कि सर समझ नहीं आ रहा तो वो समझ आपको इसलिए नहीं आ पा रहा होता क्योंकि आपने टर्मिलोलोजी नहीं सीखी होती तो वो समझ नहीं होगा सेंटर की ये खुसूसियत उती है कि सेंटर से लेकर सरकल के सरकमफेरंस पर अब सरकमफेरंस क्या है सरकल की बॉंडरी को सरकमफेरंस कहा जाता है क्या कहा जाता है सरकल की बॉंडरी को सरकमफेरंस कहा जाता है जब भी आपसे कोई पूछ ले circumference बेशक आपको शाहिए थोड़ा सा hard word लग रहा हूँ लेकिन कोई hard word नहीं है यह easy word है तो circle की boundary को आप क्या कहते हो circumference C-I-R-C-U-M-F-E-R-E-N-C-E circumference तो यह जो नज़र आ रहा है आपको यह boundary यह जो line इसको क्या कहते हो आप circumference C-I-R सर थोड़ी सी जगा कम है इसलिए थोड़ा सा लिखने में time लग रहा है circumference circumference तो circle की boundary को आप क्या कहते हो circumference C-I-R-C-U-M-F-E-R-E-N अच्छा अब circumference से लेकर यह हो गई circumference ठीक है यह मैं black से बना देता हूं तो यह जो पूरी circle की boundary है आपके पास यह क्या होती है यह होती है आपके पास circumference जो मैंने पूरी आपके पास black से कर दिया ठीक है black कर दिया उसे अच्छा अब radius क्या होता है center से लेकर circumference तक का distance आपके पार radius होता है अब circle पर आप कहीं भी point बना लो यहां पर point बना लो और यहां से लेकर यहां तक का distance ले लो हमेशा center से लेकर circumference तक का distance c आएगा कहना क्या चाहरा हूं for example यह point यहां नहीं यहां होता तो यहां से लेकर यहां तक का distance वही आता for example center को o के लिया और जहां boundary पर point बनाया उसे a के लिया तो o से लेकर a तक का distance आपके पास बराबर आता o से लेकर b तक के distance के और o से लेकर c तक के distance के तो याद रखना रद्टा सर्कल के सैंटर से लिएकर सर्कमफेरंस पर यानी सरकल की बौंडरी पर आप नहीं भी पॉइंट बना दो और इसका रीडियस निकाल लो तो यह से माईब तो इसे आप क्या कहते हो रीडियस रीडियस सरकल है तो इसका radius हमेशा same आएगा यह नजर नहीं आ रहा होगा क्योंकि थोड़ा सपरे तीछे लिखती है तो यह आपके पार radius radius टीक है तो O से लेकर B तक का distance बराबर आएगा O से लेकर A तक के distance के और O से लेकर C तक के distance के और radius एक straight line होती है याद रतना यह भी चीज़ ठीक है यह terminology आप लिखते जाओ जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ अच्छा अब आपको यह तो समझना आगिया अच्छा अब यहाँ पर circle का होता है diameter circle को दो हिस्सों में मतलब दो बराबर हिस्सों में रखना जो आपका diameter होता है वो center को touch करके जाता है वो center पर touch कर रहा होता है अच्छा यह आपके पास हो गया radius जैसे के मैंने यहाँ पर बताया अब इसको अगर इस तरह बना दोगे ना तो आपके पास जो radius यहाँ से यहाँ तक आया था ना for example यह O से लेकर A तक का distance था और फ 2 तो अगर आप इसके साथ multiply करा दोगे 2 तो यह आपका हो जाएगा diameter for example आपके पास radius आ रहा था 6 आप इसके साथ 2 multiply करा दोगे यह हो जाएगा 12 तो यह हो गया diameter तो radius का double होता है diameter यह भी आप कह सकते हो और आप इसका formula पढ़ चुके हो radius निकालने का d equal to sorry radius निकालने का formula पहले पढ़ चुके हो r equal to d upon 2 यानि diameter को 2 से divide कर दोगे तो radius आजाएगा तो इसी तरह से अगर radius के साथ 2 multiply करा दोगे तो diameter आजाएगा है ना यह हम पढ़ चुके हैं तो diameter की एक और भी definition होती है कि यह circle के center को touch करता है और circle के एक point को दूसरे point से मिलाता है circle के एक point को दूसरे point से भी मिलाएगा और diameter और center को भी touch करेगा ठीक है यह center है देखो ओ center है touch कर रहा है ठीक है तो यह आपके पास क्या हो गया डी आई ए डायर meter अच्छा अब diameter होगे अब cord समझते हैं diameter के इलावा आप कोई भी line बनाओगे ना circle में जो के circle के दो points को touch करेगी वो cord होगी for example यहाँ पर diameter है यह diameter है अब आपने diameter के just उपर एक line बना दी तो यह cord है आपके पास cord जो है वो circle को cord जो है वो circle के दो points को आपस में मिलाएगी लेकिन center को touch नहीं करेगी यह क्या है आपके पास यह diameter है ठीक है यह क्योंकि यह center को touch कर रहा है लेकिन cord कभी भी center को touch नहीं करेगी अब for example मैं यहाँ पर एक point बना रहा हूँ तो यह जो तीसरी line मैंने बनाई है यह diameter है यह cord है बिलकु सही आपने बिलकु सही कहा क्योंकि यह cord है क्यों क्योंकि तीसरी line circle को touch नहीं कर रही है तो इसलिए वो line जो दो circle के circumference के points को मिला है एक point यहाँ परता मेरे पास एक point यहाँ परता ठीके circumference पर दो point थे दोनों को मैंने मिला दिया लेकिन center को उसने touch नहीं किया यह आपके पास cord है simple cord है अच्छा अब इसके साथ साथ और भी terminology से circle के अंदर आपके पास होता है segment segment क्या है यह हिस्सा कोई भी यह हिस्सा ले लो यह यहाँ पर यह हिस्सा ले लो यह circle का हिस्सा यह टुकड़ा इसे आप बोलोगे segment यह इस टुकड़े को भी कह सकते हो segment circle के किसी भी एक टुकड़े को आप कहोगे segment क्या कहोगे circle के किसी भी ट शुकड़े को आप कहोगे segment यह होगा segment segment समझगे segment क्या होता है कि सरकल के किसी भी एक छोटे से हिस्से को आप segment कह सकते हो यह sector नहीं है याद रखना यह sector नहीं है sector के जो दो आपके पास सेंटर को टच करते हैं तो यह सिर्फ सेंटर होस amen करते हैं तो चैटर क्या होता है यह का आपके पास Center है Center से आपने Circle के circumference पर एक मिलाती है उसे आप बोलते हो Radial Segment Radial Segment ठीक है याद रखना Radial Segment क्या है वो Line जो आपने बनाई है जैसे के यहाँ पर यह O A यह Line जिसने O और A को आपस मिलाया है ना यह Radial Segment है आपके पास बेशक यह Radius किलाएगा लेकिन जो Line आपस मिला रही है डोनों Points को वो Radial Segment के लाएगी ठीक है तो जो Line Center को और आपके पास Circumference पर जो Point है उसको मिलाएगी उसे बोलोगे Radial Segment और यह Distance क्या है इस सिर्फ Line को Radial Segment कह रहा है हम ठीक है और यह Distance को आप Radius ही कहोगे जैसे कहते हैं हो अच्छा आप सेक्टर को समझ लेते हैं यह आपके पास एक Radial Segment आ गई यह आपके पास एक और Radial Segment आ गई यहाँ पर हमारे पास था O Center और A Point था यहाँ पर सरकल पर और B Point था यहाँ पर सरकल पर तो यह जो Distance है आपके पास यह जो Distance है यह Distance मतलब यह जो area है इसको आप कहते हो sector, sector basically area होता है, sector क्या होता है, area होता है, sector, sector का formula भी आप पीछे पढ़ चुके हो, half r square pi, half r square theta, half r square theta, ठीके तो यह जो हिस्सा मैंने color किया है, यह आपके पास क्या है, यह sector है, अब sector अब यहाँ भी बना सकते है थे चाहते तो, यह यहाँ भी बना सकते है, तो कहीं भी बना सकते हो sector, वो मसला नहीं है, ठीके रहे, लेकिन बस दो radial segments होनी चाहिए उसमें, sector समझ गया है, आखरी चीज़ है, arc, arc क्या होती है, arc length पढ़ी है ना, physics में, circular वाले chapter में, तो यहा arc, arc क्या है, यह जो मैंने distance बनाया है ना, circle की circumference पर, circle के circumference पर यह जो curve बनाया है, यह आर्क है, आप चाहो तो arc यहाँ भी बना सकते हो, circle पर कहीं भी बना सकते हो, यहाँ भी बना सकते हो arc, ठीक है, लेकिन मैंने वहाँ को select किया, तो इसलिए वहाँ पर बनाया, तो अब इ दिमाग में बिठा लेना है, center क्या है, circle क्या है, diameter क्या है, radius क्या है, यह सारी चीज़े आपको अच्छी तरीके से आनी चाहिएं, ठीक है, अच्छा इसके साथ तर एक और चीज़ भी बता दूँ, कि circle वही चीज़ होती है, जिसमें आप center से लेकर circumference पर कहीं भी point निकाल लो, radius same आएगा, for example, मेरे पास यहाँ पर यह radius है न, और यह line radial segment है, confuse नहीं हो ना, radial segment और radius में, distance को radius कहेंगे, लेकिन जो line मिला रही है, उसे आप radial segment का हो गए, अच्छा, अब for example, मैं center से लेकर यहाँ तक का point निकालू, तो यह भी हमारे पास same आएगा, मतलब मैंने निकाला O, A point निकाला, O से लेकर A तक का point निकाला, distance निकाला, अब मैंने O से लेकर B तक का distance, तो O से लेकर B तक का distance हमेशा same आएगा, अगर यह circle है, इसी तरह से मैं C बना देता हूँ, तो O से लेकर C तक का distance भी same आएगा, इसी जो चीज मैं बनायी थी वो बनी लए ठीक है तो यह तो हमारे सरकल की टेर्मिलोजीई हो गई अब जब मैं ठीरम कराओंगा सब चीज़े कराओंगा यह वहाँ पर यह सब इसके मालोगा तो इसको लिख लो याद रखने इसको लिख याद रखना यह थोड़ा सा रिमूफ हो गया अब सही करने जाओंगा ना तो बहुत मुश्किल होगी तो अब इसको मैं मिटा रहा हूं आप आज़ते हैं हम अपने थीयूरम की तरफ सबसे पहले थीयूरम करेंगे इसमें तीन थीयूरम दिये वह है उसके बार कोशन है कोशन तसान है कोई मुश्किल नह मैंने वहाँ डिफाइन कर दिया अच्छा यह आपके पास थीयूरम यह आपके पास थीयूरम में आपके पास है सेंटर जो के यह ओ है इसको याद रखना है क्योंकि मैं थोड़ा-थोड़ा करके थीयूरम समझाऊंगा इसको कोई भी रटवाऊंगा नहीं समझ में आगया यहांः यहांपर दिख रहाएं यह हिस्सा बनाओ नज़र आ रहा है यह यह लाइन सेग्मेंट यहांपर खरों-बने में आपके पास ठीक है ड्रॉओ-Line σग में आपके अच्छा यहांपर रीडियल सेग्मेंट को आप लाइन услब्स सग्मेंट के बिस आप यहां से लेकर B तक ये, A से लेके B तक एक line segment बनाए हुआ है अच्छा, हाँ, radial segment को line segment से नहीं मिलाएगा radial segment अलग ये line segment अलग है मैंने वो radial segment, line segment एक साथ कह दिया, अलग है line segment आपके पास कोई भी circumference पे 2 points को तो आपस में मिला सकती है लेकिन radial segment का काम यह होता है कि radius और circumference पे point को मिलाना, ठीक है तो radial segment अलग चीद है, line segment अलग चीद है N, B, C तो देखो, आपके पास एक circle था सबसे पहले circle में मैंने एक center row किया, O उसके बाद मैंने एक point row कर दिया, E उसके बाद मैंने एक point row कर दिया, B उसके बाद मैंने point row कर दिया, C ठीक है, अब मैंने radial segment की मदद से O, A को मिला दिया O, B को मिला दिया, O, C को मिला दिया, अब यह जो extra line नजर आ रही है ना, यह वाली, और यह वाली, यह bisector है, bisector है कैसे पता चल रही है मुझे क्योंकर तो यह perpendicular इस पर यह perpendicular angle बना रही है और A और B को midpoint से भी काट रही होगी है अब यह आगे पता चलेगा, theorem में कहेंगे खोदी तो B, C को मैंने क्या किया line segment बना कर A और B को भी आपस में जोड दिया, बिलकुल एक छोटी सी line नजर आ रही होगी आपको आपको एक छोटी सी line नजर आ रही होगी मैं थोड़ा सा इसकी अगर brightness को कम करूँ न तो देखो, यह नजर आ रहा है यह नजर आ रहा है आपको, छोटी सी line तो इसे बोलना है, यह line segment ठीक है, अब वापस इसका मैं तोड़ा सा zoom back करता हूँ अच्छा, zoom out कर दिया है मैंने से अच्छा, अब आपने क्या क्या है, ड्रो बाइसेक्टर बाइसेक्टर क्या है यह जो यहां से यह दिख रहा है जो A, B को midpoint पे काट रहा है यह आपके पास बाइसेक्टर है और इस बाइसेक्टर को कहा गिया E, D, देख लो अच्छा, हाँ, बाइसेक्टर के लिए एक और चीज भी मैं आपको बताऊं कि बाइसेक्टर को बताने के लिए कि बाइसेक्टर है वो कोई चीज भी बाइसेक्टर है जैसे कि यहाँ पर E, D, बाइसेक्टर है आपके बस, E, D कि और अदो ब्यसक्टर समझ में आगिया अब इसके बाद भी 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 ब्याइट त्ठिको यह नजर हरा रहा यह रहा ज़ी और यह फ वडना अच्छा और यह बी को क्या रहा है काट रहा है अच्छrator अच्छ से वाला ब्यूसक्टर जो है वह कि आपके ना भी यह Daisy को प्रूफ ये करना है कि क्या यहां पर यह कोशन यहां पर था प्रूफ यह करना है कि यह जो A, B, C है यह को लीनियर है मतलब A, B, C पॉइंट जो आपने सरकल पर बनाए है यह को लीनियर है यह नहीं है तो याद रख लो, मैं पहले ही बता रहा हूँ कि को-Linear क्या होता है एक LINE है LINEAR का मतलब ही होता है स्ट्रेट एक LINE है उसके ओपर पॉइंट लाए कर रहा है तीन पॉइंट लाए कर रहा है स्ट्रेट LINE है तो इसको बोलते हो आप को-LINEAR L-I को-Linear ल-I-N-E-A-R ठीक है तो को-Linear क्या है डबल-L आता है ठीक है डबल-L को-Linear तो को-Linear क्या होता है एक स्टेर्ट लाइन है उसके ओपर तीन पॉईंट लाए कर रहा है तो वो को-Linear है लेकिन circle में तो straight line होती ही नहीं है तो circle में co-linear का concept भी नहीं होता मतलब circle में यह A, B, C co-linear नहीं होगी आपने यही बात proof करके बता देनी है कि वाकिय यह नहीं है तो चले आए यहां करता है All points at E, D are equal distance from A अच्छा तो circle है ना तो O से लेकर A तक का distance O से लेकर D तक का distance O से लेकर F तक का distance O से लेकर C तक का distance Same होगा और co-linear जब भी कोई line होगी ना तो उसमें distance same नहीं आता तो यहां यह लिखा हुआ है E, D, R equal distance from A and B So O A equal to O B तो O A, O B के बराबर है क्योंकि वो center पे है center से लेकर A तक का distance and center से लेकर B तक का distance same आएगा क्योंकि मैंने अभी बताया था circle की एक खसूसियत होती है as point on ED all points on GF GF के साथ भी same ही काम होगा जैसा ED के साथ हुआ ना वो भी same होगा कि O से लेकर B तक का distance same आएगा O से लेकर C तक का distance same आएगा अचा देखो अब यहाँ भी O से लेकर B तक है यहाँ से भी O से लेकर B तक तो transitive property लगा सकते हो आप यहाँ पर उससे पहले यह point देख लो O is the unique point of intersection अचा अब O point क्या है O point वो point है जहाँ पर तमाम lines आपस में आके मिल लई है जैखो A कहाँ पर मिल लई है O पर मिल लई है line DG sorry DE कहाँ पर मिल लई है O पर मिल लई है अच्छा line FO कहाँ पर मिल लई है O पर मिल लई है line CO कहाँ पर मिल लई है O पर मिल लई है ठीक है तो O वो point है वो unique point है जहाँ पर तीनों सारी जितनी भी lines बनाई है दो bisectors और तीन लाइन और तीन radial lines, radial segments O point पर आके मिल लही है अच्छा तो यह हो गया, अब हमने उपर तो पढ़ लिया है कि O से लेकर B तक का distance सेम है तो O से लेकर O B से लेकर O C B सेम है तो equation 1, equation 2 को आप कर सकते हो combine यह transitive property लगा सकते हो transitive property क्या कहता है, कि अगर A equal to B है और B equal to C है तो यह बात understood है, understood है कि A equal to C B होगा यह ऐसे भी लिख सकते हो, A equal to B equal to C तो बिनकुल यहाँ पर वही हुआ है, कि O से A distance सेम O से B तक के O से B तक का distance सेम O से C तक के तो यह तीनो distance आपस में same आएंगे और वो radius बनेगा जो के R से denote होता है तीक है, अच्छा अब वही बात लिखी है, the circle with center only O and radius passing through A and B तो याद रखना, circle में कभी भी points co-linear नहीं होते क्यों क्योंके O से लेकर A, O से लेकर B, O से लेकर C अगर distance same आ रहा है तो वो चीज circle है और circle में कोई state line नहीं बनती circumference पर ठीक है, अगर हाँ बहुत छोटा करके देखो के circle को तो शायद बन भी जाए बहुत बड़ा कर दो, zoom कर दो circle को, तो शायद बन भी जाए लेकिन अगर दूर दूर points बन रहा हो तो collinear नहीं होंगे यही बात लिखा है, therefore there exists one and only one circle center at O and with radius R passing through non-collinear points, तो जितने भी ये points होंगे collinear होंगे, अगर ये points collinear नहीं होते, linear होते आपस में non-collinear नहीं होते, collinear होते, तो फिर ये circle ही नहीं होता, क्योंके O से लेकर A तक कर distance, O से लेकर B तक कर distance के बराबर नहीं आ रहा होता, अच्छा आप दूसरा theorem भी आगिया है, दूसरा theorem में आपके पास एक नहीं चीज़ आई है, वो आई है, circum circle, circum circle, circum circle क्या होता है, यह बनावा, कि circle के अंदर triangle बन जाना, यह circum circle होता है, और circum circle में आपके पास triangle जो है न, वो circle के 3 vertex को, मतलब 3 point को touch करेगा, जो triangle बनाओगे न, वो circle के 3 points को touch करेगा, यानि triangle के 3 vertex जो है, वो circle के circumference पे 3 points को touch करेंगे, और ट्राइंगल का बना बड़ाना बड़ा है कि इसादर यह और ट्राइंगल के क्या है वाइटेक्स होता है इस तरह से तो यह वाइटेक्स जो है लगे वह सरकम जो है वह सरकम फरन पर टच कर रहा है तो चले हैं इसको पढ़ता है क्या जा रहे हैं कि प्रूफ डैट वन एंड ओनली वन सरकल कैंड पास थरो दा वर्टेक्स ओफ ड्रैंग वर्टेक्स ओव ट्रैंग्ड फिर बढ़ देता हूं यह थोड़ा साना मस्किर हो Prove that one and only one circle can pass through three vertex of a triangle मतलब आपके पास सिर्फ एक circle है और उसके अंदर एक triangle है क्या triangle के तीन vertex टच कर सकते हैं circle के center circle के circumference पर मतलब triangle के तीन vertex circle के circumference पर आ सकते हैं बिलकुल आ सकते हैं यहां पर बने वे नजर भी आ रहा है हमें triangle क्या a b c नजर आ रहा होगा यह a b c अच्छा with vertex अब vertex क्या है a b c अच्छा देखो जहां पर दो lines आपस में मिलती है मैंने बता दिया वो vertex होता है for example यह क्या है vertex से दो line आपस में मिल नहीं है यह क्या है vertex से दो line आपस में मिल नहीं है जहां पर दो लाइन्स आपस में दूसरे को मीट करती हैं उसको हम वर्टेक्स कह देते हैं और यह कहा जाता है ठीक है ट्राइंगल और जुमेट्री की टर्मिनोलोजी में तो यह हो गए अब आगे देखते हैं से वन एन ओनली वन सरकल कें पास थ्रो वर्टेक्स ऑफ ए बीसी अच्छा यह डीए क्या है डीए परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है यह राइड बाइसेक्टर है यानि साइट को दो हिस्सों में भी तोड़ देंगे और परपेंडिकुलर तोड़ेंगे अब देखो यहां पर ये छोटा सा एंगल बनाया है क्यों बनाया है क्योंकर ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर नजर आ रहा है इसे याद मैं यह असल चीज़ नी तो A C के लिए पर्पेंडिकुलर बाइसेक्टर क्या है सबसे पहले A B को ठिकर कर लेता है A B के लिए पर्पेंडिकुलर बाइसेक्टर क्या है तो यह A है यह B है इसके लिए पर्पेंडिकुलर साइक्टर है E B C के लिए perpendicular bisector क्या है यह B है यह C है तो इसके लिए perpendicular bisector है F G कहलो यह GF कह magaz़ो ठीक है एक इंगे बात है I think E C के लिए perpendicular bisector क्या है 2017 आई, ठीक है तो यह H है, यह I है तो perpendicular bisector समझ गए, तीनो lines क्या आप तीनो sites पर perpendicular bisector बनाए गए यह इसलिए बनाए गए ताके ओसे लेकर जहाँ पर यह तीनो, चारो सारी lin मिलेंगी ना, वो center होगा circle का, तो यह circle का center आई यह, जहाँ पर तमाम perpendicular पर पर यूनिक पॉइंट ऑफ इंटर सेक्शन होगा अचा अब कंस्रक्शन तो होगे हमारे देख लेता है अच्छा ओ इस दर यूनिक पॉइंट ऑफ इंटर्सेक्शन और वह ओपॉइंट ही सेंटर है जहां पर bisectors आपस में मिलती है आकर तमाम अगर एक भी नहीं मिल लगी होती ना तो इसका मतलब यह कि सरकल के अंदर वो नहीं होता center लेकिन यह circle है तो इसलिए इसके पास center तो हो गई होगा तो तमाम bisector एक ही point पर आके मिलेंगी अगर दो मिल लगी होती तो इसका मतलब यह होता कि सरकल नहीं है यह लेकिन तीनों मिल लगी है तो इसका मतलब यह कि यह circle है तो यह center पर मिलेंगी जाकर खुद ही मिलेंगी आपको मिलाने की तरुछ नी कूळप ँछए भूद ही मिल जाएंगी बस आप आप सही तरीके से draw नहीं हारी लाइग एक डूसरे को कट कर रहे हैं इंगल सेम नहीं है तो पॉइंट ओ से लेकर सरकम्स एंट इसका जो सेंटर होता है नवह सरकम सेंटर किलाता है सरकम सरकल का जो सेंटर होता तो इसका जो सेंटर होगा वो सरकम सेंटर किलाएगा सरकम सरकल का सेंटर सरकम सरकल का सेंटर क्या इलाएगा सरकम सेंटर तो सरकम सेंटर क्या है वो सेंटर है आपके पास circle का भी होगा और triangle का भी center ही बन जाएगा वो शायद अभी देखते हैं अच्छा तो देखो भाई अब तो center आगी है ना तो center से लेके वो तक का distance भी same होगा center से लेके OC तक का भी distance center से लेके भी तक का distance तो देखो O से A distance same O से B same O से C same इसे R कहें दिया हमने इसको definition of circumcenter के मुताबिक अच्छा the circle with center O and radius R pass through vertex अच्छा वो circle जिसके अंदर center O आ जाए तो इसका मतलब यह है मतलब अगर मैं समझाता हूं अगर circle में जो triangle बना है उसने टीनो vertex को touch करा है जबी जाकर इसके bisectors जो है वो आपस में intersect करेंगे फिर समझ लो कि अगर यह जो triangle बनाया है circle में इसने तीनो vertex को touch कर रखा है और bisectors जो हैं वो तीनो एक जगा पे मिल रहे हैं तो जबी आपके पास जो O से लेके C तक कर distance O से लेके B O से लेके A तक कर distance same आएगा अगर एक भी vertex कर रहा होता तो bisectors आपस में नहीं मिलते तो फिर यह नहीं होता आपके पास सरकम सरकल अच्छा अब यह दूसरा करता है अब यह शेप quadrilatel है बहुत सारे आपको इसमें वह नदर आ रहे होंगे पहले मैं यह quadrilatel शेप समझा दो quadrilatel है कैसे पता चल ला है कि इसके चार vertex है यहां भी आपने वही बताना है कि क्या quadrilatel के चार vertex circle को touch कर सकते हैं चलें चेक करते हैं शो डेड सिर्फ वन सरकल है आपके पास वन एन ओनली वन सरकल can pass through vertex of quadrilatel vertex का है यानि चारो vertex की बात हो रही है तीन vertex की नहीं तो यहां 4 vertex होगा अब काई लेटल क्या है आपके पास एस एब दे डी सींडी कि यह क्योडल हो गया अब आपने सक्ष्णल में भी आ कि बनाये हैं आप इस قोडलल के बाइसेक्टर जहां पर यह चारो बाइसेक्टर मिलेंगे वह सेंटर ओ जाएगा ओ ओ ऊजाएगा ठीक है तो समझ गए ना अब बनाते हैं बस बाइसेक्टर्स तो तो अब यहां पर ना यह बहुत मुश्किल लग रही होगी डाइगरम लेकिन कोई नहीं सबसे पहले सरकल बनाना फिर ए बी सी डी कोडरलेटल बनाना अब उसके बाद बाइसेक्टर्स लाना ठीक है अच्छा अब बी के लिए परपे अगzew झा रही हैना नजर आ रही है दो लाइन यह नजर आ रहे हैं अब एक लाइशेक्टरि एक न यह बहुत तो यह सो ऑर भैतर समझाता हम था को है अब हम आगे क्या है EF, EF वाली जो लाइन बनाई है इसी तरह से DC के लिए perpendicular bisector क्या है, या CD कहलो वो है आपके पास वो है आपके पास JI, जो के यहीं पर बनाई गई है बनाई गई है, देख लो अच्छा, इसके बाद, अब आज़ते हैं BC के लिए perpendicular bisector क्या है BC के लिए perpendicular bisector है GH, यह तो कहीं यह बनी भी नसर आ रही होगी अच्छा, अब इसके बाद आखरी आ जाते हैं AD के लिए perpendicular bisector क्या है AD आपके पास यह रहा, तो वो होगी KL, जेखो यह रहा का लिखा है इन्होंने यह लिखा हुआ KL तो नहीं है, AD के लिए perpendicular bisector, तो KL बोलने है यहाँ पर KL, AD के लिए नहीं है perpendicular bisector, KL तो DC के लिए है, यह थोड़ी सी mistake नजर आ रही है, यह को KL यह कह रहा है, perpendicular bisector है, AD के लिए जबकि AD के लिए तो perpendicular bisector IJ है तो यह थोड़ा सा इसको सही करना IJ को इदर लिख लेना KL को इदर लिख लेना फिर सही हो जाएगा ठीक है, हो जाता है अब इतना तो यह zoom करके गए हैं उसको solve करने के लिए, इतनी को mistake हो जाती है कभी का बार लेकिन आप सही कर लेना तागर आपका ना mistake हो इसमें काफी मुश्किल exercise है सर में दर्द हो जाता है मतलब बहुत zoom करके देखना पड़ता है इसमें, all points on EF are equal distance from A अच्छा याद रखना है यह जो जहां पर यह चारी सारी perpendicular back sector साके मिली है ना वो unique point है, unique point of intersection है, unique point of intersection है उसी को center कहें गया तो बस वही बात है उसे लेकर A तक का distance same अगर यह circle का center आगिया है तो उसे लेकर A तक का distance same O से लेकर B का distance same होगा उसे लेकर A तक के distance O से लेकर C तक का distance same होगा O से लेकर B तक के distance के तो वही बात लेकी हुए, O से लेकर A तक का distance same O से लेकर B तक, congruent कहलो same कहलो, एक ही बात होगी तक से मों अभी तमाम अगर सेम आ रहे हैं तो फिर यहां बी कंभाइन कर सकते ओन्सों को चुक्के देखो यह वाला ओए यह वाला ओए से मप्सक्राइब होगे तो आपके पास ओए ओदी के बराबर आइगा ठीक है और ॉबी कि भी बराबर आ कि दो पर्बाइन कर दो मैंने ओ अ को कंभाइन कर लिया ओ डी को अर ऊभी को कंभाइन कर लिया तो मैंने सब बडराबर लिख दिया अब इसके लाब हो यहां भी बराबर है तो OC के भी बराबर आजाएगा तो OA equal to OD equal to OB equal to OC इस तरह हुआ थोड़ा से इसकी practice करिएगा ताकि अच्छा समझना आजाए अच्छा बाकि यहां तो यहीं बताएगा है कि वो unique points of intersection है जहां पर तो यहां पर आके मिलेंगी वो center होगा ओका होगे उसे बात उपर करनी चाहिए वो नीचे बताएगे इन्होंने कि ओ जो है वह इक्वाइडिस्टंस पर है यानि equal distance होते है same distance नैनि ago से लेकर A तक का distance भी same आएगा ऊसे लिएक बी तक के distance के ओ से लिएक के और से लेकर दिस्टंस दुसे लेकर समया और ओ से लेकर दिस्टंस से मत에 उसे लेकर के टिस्टंस समया अब उस सर्कल के अंदर जो बन जा है अगर उस सर्कल के चारोब सेरेन सज़ को टेच कर रहे दो उनके जो बाय सैक्टर्स होंगे फोट पर आ के मिलेंगे और यही बात यहां इसको आमने कर लिया अब कर लेते हैं इसके कोशन्स तो यहां पर एक आदा घंटा तो आपके सामने है कि पूरा इसी में निकली गया हमारा क्योंकित है कि मैंने आपको बहले ही बताया था अगर मैंने यह थूरम नहीं समझा है तो आपको कभी भी बात समझ आईगी नहीं तो अगर फिर भी कुछ नहीं समझ में आऊ तो पूछ लेना अब इतना टैम तो नहीं है कि मैं लिखवा सकूंँ तो इसलिए जो सॉल्फ है उसी में से मैं आपको बता देता हूं क्योंकि समझ नहीं है लिखना है इसमें को इसमें नुमेरिक टाइप सॉल्फ नहीं करना के इसको देख लो पहला सवाल कहता है मतलब प्रूफ करने वाली बात है कहना सरकल पास थो थी पॉइंट तो हमने अभी पड़ लिया कि सरकल पे जो पॉइंट्स होते हैं वो कभी भी को लीनियर नहीं होते हैं आपके बस दो है यह लेकर नो बैटर नो बिकॉस राइट बा मापस में नहीं मिलते यानि मैंने कहा था ना कि अगर आपके पास जो पॉइंट बनाए है सरकल पर वो को लीनियर थे तो फिर यह परपेंडिकुलर बाय सेक्टर एक दूसरे से मिलते ही नहीं आगे इसका दूसरा जवाब भी है दूसरा रीजन भी है दोनों में से एक भी लिख लो है नीचे वाला लिख लो उसमें भी यही बात एक्स्प्लेइन होगी कोशन नमबर टू कैन यू ड्रॉ आ सरकल फ्रॉम एनी फोर नोन को लीनियर पॉइंट एक्स्प्लेइन विद लिजन तो कह रहें कि क्या आप सरकल बना सकते हो नोन को लीनियर पॉइंट की यह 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 तो स्ट्रेट लाइन बन गई हां अगर नोनको लीनियर आ यानी एक ही लाइन पे नहीं आ रहे है Mais musk पॉसिबल तो हां यह पॉसिबल है कि नोन को लीनियर पॉइंट से सरकल बन जाए यह याद रखना तो यह बाद रखना है लिखा हुआ इस पॉसिबल ओनली वें दा कोड़ालेटल फॉर्मड बाइ जोए निए अच्छा इसमें कोड़ालेटल बनेगा क्यों क्योंकि आपके पास जो को लीनियर पॉइंट से वह चार होंगे और अभी आपने पढ़ रखा है पीछे हमने उसका यह देखा यह को यहां भी आपके प रहे हो एपने यह लेffer पन सकता था ठ्रेपिजियू क्या रखना है यह ट्रेपीजियम और इसक्वायर रेक्टेंगल होते हैं क्योंकि इसमें चारे आते हैं अभी आगे ना पेंटागे उनपर यह देखेंगे स्क्राइब तो बैसिकली वोही इसमें काम हुआ है जो कि हमने थियूरम थियूरम जो के सबसे पहले तो सरकल बहुत कर लेना है सरकल के चार पॉइंट्स को नाम दे देना है कि अब सी mint कि यो ये मिअ पर्पेंडिकुलर बाकटर बना लेंगे इस sided की इस तक B से लेकर C, C से लेकर D, अब देखो D और C के लिए जो perpendicular बैसेक्टर होगा ना वही perpendicular बैसेक्टर ए और B के लिए भी होगा, क्योंकि यह सब्सक्राइब है, इसकोइर में परिपेंडिकूलर बैसेक्टर दोनों साइट्स का सेम आता है, याद रखना तो यह इसको यह चैस लिखी भी यह देखो लिका वाए अज्यूम डेट दा सरकल पास्थ थ्रोड़ वर्टेक्स ओफ फोर वर्टेक्स ओफ इसक्वाइर एबी सीडी यानि अज्यूम करो कि आपके पास सरकल है और वो सरकल के चार वर्टेक्स टच कर रहे हैं मत है आपके लिए प्रूफ करने तो पी क्यू एन अर एस आम वह ना पताना पी क्यू और आरइस क्या है दो लाइन हैं और दो काफी है आपके लिए चार साइट्स को पर्प्रिटीकुलर कट करने लिए यह खासिए भी बात ठीक है उसके बाद S R perpendicular bisector किसके लिए BC के लिए भी है जबो ये BC के लिए और AD के लिए भी है तो these all points अच्छा ये दोनों perpendicular bisectors एक point पे मिलना है जाकर और वो point circle का center है ठीक है अच्छा अब circle का center आ गिया है तो ये बात तो same है कि O से लेके तक कर distance same होगा और से लेकर B, O से लेकर C, O से लेकर D तो देखो ये लिखा वबी है और से लेकर A तक कर distance बराबर है और से लेकर B तक के distance के और ये जो sign है परpendicular bisector का है ऐसे भी बना दिया जाता है ठीक है के और फिर यहां पर आगे ये कहेंगे के O B, O C के बराबर है जैसा के हम पढ़ चुके हैं फिर O C, O D के भी बराबर आएगा O D, O A के भी बराबर आएगा चारों चीदे बराबर है compare कर, combine कर दो तो ये चीज़ आ जाएगी आपके पास ठीक है कैसे आएगी मैं आप थोड़े देर पहले आपको ये बताई कि ये बात देखो फिर बताता हूं O B बराबर है O A के, O A बराबर है O C के, O C बराबर है O D के, O D बराबर है O A के सबसे पहले इन दो को compare कर दो, combine कर दो, तो O B, O A दो time है तो एक time आ जाएगा और O C हो जाएगा अब इसको और इसको भी compare कर, combine कर दो, तो O B, O A, O C, दो time है न, O C इदर भी इदर भी तो, O D तो देख रहे हो, यह चीज़ आ गई, देख रहे हो, बस यही करना दा यह और कुछ नहीं करना दा, अचा बाकी आपको पता है कि अगर चारो distance आपके पास बराबर आ रहे है तो इसका मतलब यह है, कि जो square का vertex है, उसने touch किया होगा, circle के circumference को किसी point पर, जबी ऐसा हुआ है possible, तो यह geometric हमारा concept हो गया है, अब आ जाते हैं, चौते questions के उपर, सेम कामी करना है, बस अब shape आपके पास ना, उसकी है, क्या कहते हैं, pentagon की, अब pentagon क्या होता है, 5 vertex वाली shape pentagon होती है, देखो, एक vertex, दूसरा vertex, देखो यह एक vertex हो गया, यह दूसरा vertex हो गया, अच्छा, अब इसको बनाना भी बड़ा मुश्किल होता है, यह तीसरा vertex हो गया, यह दो vertex होगा, जिनको मैं डाग कर रहा हूँ, अच्छा, अब यह तीसरा vertex हो गया, यह चौनता vertex हो गया, अब यह पाँचवा vertex हो गया, देखो, तो यह वाला पाँचवा vertex है, समझ में आ रहा है, अपने ने तोड़ा बहुत करीब करीब बनाया ना, तो शाद शेप समझन इसको तोड़ा बड़ा करीगे बनाता है, यह एक line, यह दो line, यह तीन line, यह चाल line, यह 5जी line, पाँचे लाएंगे तो 5 vertex बनेंगे, 1 vertex, 2 vertex, 3 vertex, 4 vertex, 5 vertex, यह pentagon कहलाता है, पाँच vertex वाली shape, pentagon कहलाती है, अब वो किस तरह का pentagon है, उसकी अलग study होती है, लेकिन वो higher geometry में होग पांच वैटेक्स वाली किस तरह की शेप बनी है इसको भी थियूरम से प्रूफ करके दिखाया जाए तो अभी तो आप सिर्फ आम चुमेट्री है नौर्वल बैसिक चुमेट्री कर रहे ना तो इसलिए आपको यह नहीं कराएंगे और है भी नहीं है आगे हो तो शायद हो ल कि पेंटोकॉन के पांच वर्टेक्स क्या सरकल के सरकमफैलंस पर टच करेंगे तो इसलिए लिगव है अजूम डेट दे सरकल पास्थ रोड़ वर्टेक्स वाफ रेगुलर पेंटागॉन रेगुलर पेंटागॉन यानि यह जो पेंटागॉन की बीसिक शेप होती ना यह हो है तो प्रूफ ओनली वन सरकल कैन पास थ्रोड़ वर्टेक्स ऑफ इस्क्वाइर एबी सीडी तो देखें कंस्ट्रक्शन तो पेंटागॉन में क्या होगा के हर साइट के लिए आपको अलग अलग पर्पेंडिकुलर बैसेक्टर चाहिए होगा तो टोटल पांच पर्प पर्पेंडिकुलर बैसेक्टर और यह पर्पेंडिकुलर बैसेक्टर बनावा है इसी तरह से इसके ओपर देखेंगे तो आप तीर का साइन बनावा है डबल तीर वाला शायद नजन ना आ रहा हो लेगा मैं थोड़ों सब्सक्राइब करूं तो ऐसे होता जो पॉसिबल नहीं क्योंक बहुत छोटा लिगा वा न तो इसलिए तो मजलों ऐसा साइन बनावा है एस टी के ओपर ऐसा साइन बनावा है कि अब चलें आगे बढ़े चलते हैं आगे बढ़े चलते हैं तो उसके बाद टी जो है वह पर पेंडिकुलर बाइस सेक्टर है सीडी का तो सीडी हमें पहले देखना पड़ा देखें यह रहा सीडी सी और डी लेकिन सीडी के लिए परपेंडिकुलर बाइस सेक्टर हमारे पास टीए कह रहे हैं यह टीए तो परपेंडिकुलर बाइस सेक्टर बी सी के लिए है तो यह गलती है यह बी सी होगा इसको बी सी करना जो मैंने काट है ना इसे बी सी करना तो इसी तरह से पी KT-A perpendicular bacector home Depot CD के लिए बिल्कु सही यह cytग WRkan की लिखा है यह भी शाहिद घल्ति है क्यूंकि perpendicular wij sector QB है टो इसे q b घन न भाई क्यूंकि क्यूंबी पर्पेंडिकुल razector है D earnings के लिएज इस यह क्यू क्यों बी क्यूंबी क्यों बी यह वाला पर्पेंडिगुलर बाय सेक्टर इसके लिए अच्छा आकर में पर्पेंडिगुलर बाय सेक्टर जहां पर मिलेंगे वह आपके पास होगा यूनीक पॉइंट ऑफ इंटर्सेक्शन यानि सेंटर अब सेंटर से लेकर आपको पता है बाय से लेकर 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 बा पाच ही वर्टेक्स होंगे ओए, ओबी, ओच, ओडी, ओई इस सब रेडियस के बराबर हैं तो विलकुल ये बात प्रूफ हो रही है हमारे पास कि अगर एक pentagon है और circle में बना है और साथ ही साथ वो circle के 5 vertex उस pentagon के 5 vertex circle के boundary को touch कर रहे हैं तो फिर आपके पास perpendicular bisector एक point पे जाके मिलेंगे वो point होगा unique point of intersection और आपके पास ये condition proof हो जाएगी कि जो चीज है वो circle है और वो touch कर सकते हैं बस ये बाद याद रखना अब मेरे पास दो condition है पहली condition में ये करूँगा कि मैं आपको ये चीज जो है यहीं से समझा दूँगा इसका solution बोट पे करा दूँगा बड़ा ही interesting और मज़िदार question है अब कैसे पता चल जाएगा भी तीन विलिज हैं देखो लिकावा है एक एक करके बताता हूं इंशाललही अच्छा समझ में आगा ये बोट के लिए most important question है भी गंदी कर रहा है ये वोग कराब हो रहा है तो तीन विलिज है ट्री विलिज इस ओर सीचुएटेट इन दा वे अच्छा ये तीन विलिज इस तरह से हैं मतलब इनकी लोकेशंस क्या है इनके मतलब इनके यह कहा पर located है तो B is East जो B village है ना यानि जो village B है जिसका नाम B है भावलपूर कहलो चलो भावलपूर तो शहर है कोई भी village B से आता हो उसका नाम वो A के East में है A के मुकाबले में East में है यानि तो कोई ये North South West East तो A के मुकाबले में East आपने B village बना दिया अगर कोई A village से बी में जाएगा तो छे किलो मेटर करना पड़ेगा इसी तरह से सी विलेज बी के मुकाबले में North में है यानि उपर की तरह है और वह 8 किलो मेटर के संस पर है ठीक है डाइड डिटर्माइन दा लोकेशन ओफ मॉस सो डैट है तो वाक सेम डिस्टंस यह कह रहे हैं फ्रॉम इच विलेज बाई यूजिंग रूलर कंपस एंड डिवाइड डिवाइड अच्छा कहने का चाह रहे हैं सिंपल कह रहे हैं कि मस्जिद बनानी है कि मॉस को ऐसी जगह पर बनाना है कि तीनों विलेज ते आने वालों के लिए सेम डिस्टंस पर बन जाए मतलब अगर कोई ए विलेज ते आ रहा है उसको भी सेम डिस्टंस ट्रैवल करना पड़े फॉर एक्जेंपल फॉर किलोमेटर का या फॉर सेंटीमेटर लिखा वाई ग अगर कोई ए विलेज से आए यह ओ पॉइंट पर विलेज बने ओ पॉइंट पर जो है न मस्जिद बनेगी आपकी तो कोई अगर ए से आए मतलब ए विलेज से आए तो उसको फॉर किलोमेटर ट्रैवल करना पड़े सी से आए तो भी फॉर किलोमेटर ट्रैवल करना पड़ है अगर village के center में बनती है मतलब circle के center में बनती है मस्जिद और village और जो गाँ है वो जो है circle के circumference पर बनते हैं तो फिर distance सेम आ जाएगा एक बार थोड़ा और अच्छी दर explain करता हूं कि यह village जो है न वो circle के circumference पर बन रहे O से लेके B तक का distance भी same हो जाएगा O से लेके C तक का distance ये तीनों distance एक दुसरे के बराबर आ जाएगे तो वही बात यहां लिखी वी है We find the position of अच्छा याद रखना right triangle बनाई ये ये मैं क्यों कहा रहा हूँ इसलिए कि पाइथागर अरफ theorem लगेगा इस पर बनाएंगे वेस्ट की तरफ नहीं इस तरफ बनाएंगे उस तरफ नहीं ड्रॉदा पॉइंट सी फ्रॉम एट वट डिस्सेंस ऑफ एट किलोमीटर अच्छा एट किलोमीटर का डिस्स बना देंगे बी से सी के दर्मियान और नौर्थ में बनाना अच्छा अब आपने पर्पेंडिकुलर बाइट सेक्टर ड्रॉख करने आर्क की मदद से जो और तरीका पढ़ाया था नहों जुमेट्रिक में उस तरहीं से ड्रॉख अब आपने पर्पेंडिकुलर बाइट सेक्टर ड्रॉख किया एबी पर जिसे आपने एम नाम दे दिया है देखरो यह पर्पेंडिकुलर बाइट सेक्टर ड्रॉख किया जिसे आपने एन नाम दे दिया एम जो है वह पर्पेंडिकुलर बाइट सेक्टर एपी पर मिलते हैं वो unique point of intersection होता है यानि circle का center होता है तो circle का center तो आगिया मेरे पास अच्छा तो O क्या है center है अब आपको पता है अगर O center है और A B C circle के circumference पर है तो O से ले के तक का distance same O से ले के B तक का O से ले के सी तक का distance same होगी आपके पास ठीक है तो यहाँ पर लिकावा है कि thus O is the point which is equal distance from the three village तो O ही ऐसा point है जो के तीनों village के same distance पर है अब कहना क्या चाहरे है यहाँ पर समझे है यह कहना क्या चाहरे है कि O ऐसा point है O से ले के A तक का distance बराबर आएगा O से ले के B तक के distance के O से ले के C तक के distance के तो अगर आप मस्जिद जो है वो center पर बना देते हैं तो आपके पास यह R के बराबर आएगा ठीक है आप center पर मस्जिद बनाए तो center पर बनाते मस्जिद को हम ठीक है अब इसको solve कैसे करना है पाइथ हो राइट राइंगल बना वाता ना राइट राइंगल बना वाता ऐसे करकर यह वाला जो था A से लेकर B तक का distance आपको दिया वाता 6 km का और B से लेकर C तक का distance दिया वाता और यह जो है वो आपके पास O पॉइंट बन रहा था जो के circle का center था तो इस पे एक circle बना देता हूं हुआ सो यह गलत है है यह गलथ बन रहा है क्योंकि स्कारियम सहीं हिनलिया गलथ बन रहा है marker से हिंपर बनाना वा इसलिए गलत बना को कि फेले तो circle बना लो चोर्टके फैसरे कि यह था सरकल आप में triangle circum circle यह एंग्हे प्टूइन हालो एक पोई मिया र्क लो ऐख एक पोहणिया रख लो ज़। कि का कि मुझे राइंगल बनाना च्टूइह लेना पड़ेगा अš मरें तरेंटिकली प्रसलेंटर हैं यह में चा क्छे engagement और यह हैं इंतर है यह तो सेंटर क्छेंटर ऐसे इसके इसके बाइट किलो मेंटर différent इससे इसका डिस्टेंस था एट किलो मीटर का अच्छा अब आपने क्या करना है बस कैलकुलेशन पाइथागोरस थियूरम लगेगा पाइथागोरस थियूरम यू लग रहा है कि राइट ट्राइंगल बनावा है इंदर नजर आ रहा होगा आपको तो राइट थ्रैंगल बने होने की यू थियूरम लग रहा है तो पाइथागोरस थियूरम मने क्या होता है हाइट का स्कूरर एक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वाइर प्लस बेस का स्कूरर यहाँ पर हैट क्या है मतलब perpendicular क्या है है हाइट नहीं है हाइट बोलना है तो ओ से ले कर से तक सबसे ज्याददा डिसंस आ रहा है तो यह आपके पास है हाइप आखॉटनियस तो ओ से ले कर पिर तक पर डिसंस गो है वह पर बैस पहले पर्पेंडिकुलर लिखा है तो ओ से लेकर सी तक का डिस्टंस जो है वो सॉरी ओ से लेकर सी तक का डिस्टंस जो है वो आपके पास है हाइपोटनियस ओ से लेकर एसे लेकर बी तक का डिस्टंस है वो है आपके पास बेस और बी से लेकर सी तक का डिस्टंस जो है वो है आपक को यहां लिख लो यहां लिख लो बी से लेकर सी तक का डिस्टेंस आपको दिया हुआ है एट किलोमीटर का और एसे लिए बी तक का डिस्टेंस आपको गिवन है अब यहां पर पुट कर दो बी सी कितना डिया आपको एट किलोमीटर का स्कॉर्ड प्लस इबी कितना देव और सिक्स किलोमेटर का स्कॉर्ड कि विए तो यह मैं प्लस करो यह एक कैलकॉलेटर की मतस्तरिय है बैसे भी कल लो 64 64 हो गया आपका एट का स्कॉर्ड उक्स्टी-प्लस था इक्वार्ड टू 100 आपको AC पता करना नहीं था AC का स्क्वाइर नहीं पता करना था AC पता करना था तो AC आपके पास आगिया यह स्क्वाइर से स्क्वाइर रूट कंसल हो गया यह 10 हो गया अब आपने तो हाइपोटनियस निकाल ली हाइपोटनिया इसके मिट पर यह पॉइंट बन जा है तो मिट पॉइंट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा इसे टू से डिवाइट तो एसी तो फाइफ किलो मीटर पर अगर आप मस्जिद बनाते हो तो विलिच एसे आने वाले को भी सेम डिस्टंस ट्रेवल करना और देंपास ओस से लेकर थमें दिस्टंस ओ से लेकर pounding जिस्टंस ऑसे लेकर दिस्टंस हिसे जोके तो अगर आप five दोए पर 6 फाइफ किलोमेटर ट्रेवल करना पड़ेगा और सी से ओ की तरफ आने वाले को भी फाइफ किलोमेटर ट्रेवल करना पड़ेगा ओ से ए की तरफ आने वाले को भी फाइफ किलोमेटर ट्रेवल करना पड़ेगा यह एसे ओ की तरफ जाने वाले को तो आप बनाओ ओ पर मस्जि होगी ठीक है तो यह ओ है आपके पास बैसिकली ओ किलो मेंटर है कि सेंटीमेटर लिखें लिखें किलो मेंटर को बहुत देर से पढ़ा रहा है इसलिए हो रहा है तो आई होप समझ में आगिया होगा अगर कुछ ना है और पूछ लेना मैं जाइट कर दूँगा इंशाल्ला ठीक है गुरूप स्मेट हो जाना और नोट्स बाय कर लेना चाहिए हो तो ताकि आपको मिल चाहिए थैंक्स फर वाचिंग अपनी कीम के दुआओं में जरूर याज़िए